Hello guys, this is Poonam and welcome to Poonam study centre. आज की वीडियो में हम सोल्व करेंगे A square plus B square equals है सिक्स ए बी और हमें फाइंड करना A plus B upon A minus B की वैल्यू को। तो चलिए सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। तो सॉल्यूशन स्टार्ट करने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि खुद एक बार इसको सोल्व करने की कोशिश कीजिएगा, वीडियो को पॉज करके, उसके बाद आप चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है question, A square plus B square equals to six A B. तो देखिए गाइस, इस टाइप के क्वेश्चनों में कुछ ना कुछ लॉजिक छिपा होता है कि यहाँ पर सबसे पहले आपको ए प्लस बी निकालना है, फिर ए माइनस बी निकालना है, फिर आपने ए प्लस बी को ए माइनस बी से डिवाइड कर देना। अब ए प्लस बी कैसे आएगा, ए प्लस बी कैसे आएगा, जब स्क्वायर का होता है ना, जब स्क्वायर मिलता है आपको, उस केस में यहाँ पर कोई ना कोई फॉर्मूला बनता है ए प्लस बी के होल स्क्वायर वाला। तो आप कैसे फॉर्मूला बनाएंगे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये क्या है, ए स्क्वायर, ये है बी स्क्वायर। अगर यहाँ पर हम टू ए बी को ऐड कर देते हैं और राइट हैंड साइड में भी टू ए बी को ऐड कर देते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड में एक फॉर्मूला फॉर्म होता है, वो क्या है, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, ठीक है, इक्वल सिक्स, ये भी ए बी है, ये भी ए बी है, तो दोनों को हम ऐड कर देंगे क्योंकि सेम वेरिएबल होता है तो उसमें कांस्टेंट टर्म ऐड हो जाती है। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर क्या है, ए प्लस बी का स्क्वायर, लेकिन हमें तो क्या चाहिए था, हमें तो ए प्लस बी चाहिए। ए प्लस बी चाहिए तो इसका हमें स्क्वायर हटाना होगा। स्क्वायर हटाने के लिए आपको दोनों तरफ क्या करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर इसका स्क्वायर रूट करेंगे तो आपको राइट हैंड साइड में भी स्क्वायर रूट करना पड़ेगा, इसका स्क्वायर रूट। तो यहाँ से स्क्वायर रूट से स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से आ जाएगा ए प्लस बी इक्वल्स एट को आप लिख सकते हो टू मल्टीप्लाई टू मल्टीप्लाई टू, ठीक है, टू टू जा फोर, फोर का जो स्क्वायर रूट होता है वो क्या होता है, टू होता है, यानी कि दो से एक टर्म बाहर आ जाती है टू, एक टू अंदर रह जाएगा, इसको आप लिख सकते हो टू ए बी, ठीक है। अब यहाँ से आपकी ए प्लस बी की वैल्यू आ गई, क्या आ गई, ए प्लस बी की वैल्यू आ गई। अब सेम वे में आपको ए माइनस बी की वैल्यू को निकालना है। अब उसको कैसे निकालोगे, तो आपको पता है कि ए माइनस बी का स्क्वायर क्या होता है, A square minus two A B और प्लस बी स्क्वायर होता है। अब यहाँ से आप क्या उठाओगे, अब यहाँ से आपने क्वेश्चन में दिया था कि A square plus B square की वैल्यू क्या है, सिक्स ए बी। अगर आप यहाँ से माइनस टू ए बी को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, यहाँ से भी टू ए बी को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, तो यहाँ से आपका फॉर्मूला बन जाएगा क्या, ए माइनस बी का होल स्क्वायर।
सिक्स में से टू जाएगा फोर ए बी आ जाएगा। अब सेम वे में आप क्या करोगे, दोनों तरफ आप स्क्वायर रूट कर दोगे। जब लेफ्ट हैंड साइड में स्क्वायर रूट कर दिया, अब राइट हैंड साइड में भी स्क्वायर रूट करेंगे तो इससे ये स्क्वायर रूट कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से आपकी वैल्यू आ गई ए माइनस बी। अब फोर का जो स्क्वायर रूट है इसको आप लिख सकते हो square root of four and square root of A B. Four का स्क्वायर रूट क्या होता है टू और square root of A B. ये आपका क्या आएगा ए माइनस बी की वैल्यू। आपको निकालना क्या था, A plus B upon A minus B. अब क्या करोगे, यहाँ से जो आपकी इक्वेशन फर्स्ट आई है यहाँ से इक्वेशन सेकंड आई है, इक्वेशन फर्स्ट को आप सेकंड से डिवाइड कर दोगे, मतलब कि ए प्लस बी अपॉन में क्या आ गया A minus B. A plus B की वैल्यू थी आपकी two root, root of two A B upon में यहाँ से वैल्यू क्या है two root of A B. ठीक है, अब यहाँ से देखो टू से तो टू कैंसिल हो गया। अब इसको आप अलग से कर सकते हैं, इसको आप लिख सकते हो रूट टू और रूट ए बी अपॉन में रूट ए बी। तो यहाँ से ए बी से ए बी कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ से क्या आ गया रूट टू, मतलब कि A plus B upon A minus B की वैल्यू आपकी क्या आ गई रूट टू, और यही आपकी आंसर होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा पसंद आए तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thanks for watching.